Hello and welcome to all. तो डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर आईडी बनाने के बाद PFMS के अंदर अब हम ये जानेंगे कि कैसे हम जो हैं वेंडर्स क्रिएट कर सकते हैं और वेंडर्स को मैप कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले डाटा ऑपरेटर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से आप लॉगिन करेंगे PFMS के अंदर और इस प्रकार से आपकी डाटा ऑपरेटर विंडो जो है वो ओपन हो जाएगी। इसका पता लगाने के लिए कि डाटा ऑपरेटर विंडो है या नहीं, यूजर टाइप जो है वो आपको एजेंसी डीओ की फॉर्म में दिखेगा। तो एजेंसी डीओ का मतलब होता है एजेंसी का डीओ यानी कि डाटा ऑपरेटर। तो PFMS के अंदर अगर हम एनएसएस स्कीम के लिए डाटा ऑपरेटर फैसिलिटी यूज कर रहे हैं तो डाटा ऑपरेटर नॉर्मल सिचुएशंस में जो है प्रोग्राम अधिकारी किसी यूनिट के रहते हैं। तो डाटा ऑपरेटर का जो आईडी पासवर्ड है वो मुख्यतः प्रोग्राम अधिकारी के लिए बनेगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और प्रोग्राम अधिकारी ही डाटा ऑपरेटर के लॉगिन आईडी पासवर्ड के माध्यम से जो है वेंडर्स क्रिएट कर सकता है। तो वेंडर्स क्रिएट करने के लिए हमें लॉगिन करने के बाद जो है लेफ्ट साइड में जो हमारे पास डिफरेंट मेन्यूज दिखाई दे रहे हैं उसमें मास्टर्स ऑप्शन पे जाना है और मास्टर्स ऑप्शन पे जाने के बाद हम वेंडर्स ऑप्शन पे जाएंगे। और क्योंकि नया vendor ऐड करना है, यानी कि vendor का मतलब है कोई शॉपकीपर, कोई कमर्शियल एजेंसी या कोई इंस्टीट्यूशन या जिसके खाते में आपने पैसे ट्रांसफर करने हैं वो व्यक्ति। तो आपने कोई नया ऐसा व्यक्ति, ऐसा एजेंसी, ऐसी कोई शॉपकीपर का अकाउंट नंबर ऐड करना है पेमेंट के लिए, तो आप जो है vendor ऑप्शन के बाद ऐड न्यू ऑप्शन पे जाएंगे और ऐड न्यू ऑप्शन पे क्लिक करके आपके पास क्रिएट vendor संबंधित फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा। इसमें सबसे पहला कॉलम है टाइप ऑफ vendor. तो टाइप ऑफ vendor पे आप जब जाते हैं तो वहां पर आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे पर्सनल है, commercial, institutional, small business finance, small scale industries, NGO, government official, departmental officer. तो इस प्रकार के कई टाइप के वेंडर्स हैं, अलग अलग प्रकार के वेंडर्स होते हैं। तो नॉर्मली हम इंस्टीट्यूशनल, कमर्शियल या फिर पर्सनल लेवल के वेंडर्स क्रिएट करते हैं, because या तो किसी का कोई पर्सनल अकाउंट नंबर होगा जिसमें आप पैसे ट्रांसफर करेंगे, या कोई कमर्शियल लेवल का बड़ा ऑर्गेनाइजेशन होगा जहां से आपने कोई सामान परचेज किया था फिर आप उसको पेमेंट करने जा रहे होंगे, या इंस्टीट्यूशनल लेवल पर किसी इंस्टीट्यूशन से या इंस्टीट्यूशन के अंदर किसी अकाउंट से आपने लोन या अन्य तरीकों से कुछ आइटम या अमाउंट गेट किया था, आप उसको वापस कर रहे हैं, पेमेंट करने जा रहे हैं, इन that case आप इंस्टीट्यूशनल लेवल पर क्लिक करेंगे। तो अलग अलग सिचुएशंस के हिसाब से आप अपनी सुविधा अनुसार जो है अलग अलग प्रकार के वेंडर्स जो हैं, टाइप के वेंडर्स जो हैं वो क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर नेम फिलअप करेंगे, तो vendor का नाम, जैसे आप मैसर्स कुमार ट्रेडर्स है, या जैसे किसी पर्सनल व्यक्ति को आप बात कर रहे हैं तो जैसे राकेश कुमार नाम है तो राकेश कुमार नाम एंटर करेंगे। उसका अगर नेम है तो नेम के अकॉर्डिंग डेट ऑफ बर्थ भी होगा, डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे।
फादर नेम, हस्बैंड नेम होगा। पर पर्सनली अगर मैं बात करूँ तो नेम कॉलम में किसी कंसर्न शॉपकीपर का नाम या जो उस एजेंसी का मालिक है उसका नाम, या आप किसी पर्सनल व्यक्ति के खाते में आप पैसा ट्रांसफर करने जा रहे हो तो उस व्यक्ति का नाम जो है यहाँ पर आएगा। इसके बाद आधार नंबर, जीएसटी नंबर, क्योंकि आ, किसी सिंगल एक पर्सनल ऐसे कोई व्यक्ति जो कि घर में बैठकर ही कुछ सेलिंग कर रहा है तो उसका जीएसटी नंबर कई बार अवेलेबल नहीं होता है, तो इन that case जो है आप यहाँ जीएसटी नंबर मेंशन नहीं हो पाएगा, परंतु बाकी कॉलम फिलअप हो सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई एजेंसी है, कोई छोटा शॉपकीपर है या कोई बड़ा शॉपकीपर है, इन that case उसका जीएसटी नंबर है तो आप उसको यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। जीएसटी नंबर जो है पंद्रह करेक्टर्स का मैक्सिमम होता है, तो इस बात का ध्यान रखें। PAN number, address one, address two, address three, city, यानी कि इसमें क्या है कि आप पैन नंबर एंटर करने के बाद एड्रेस की अलग अलग लाइंस होती हैं, तो पहली लाइन आपकी यहाँ आ जाएगी एड्रेस वन में, दूसरी लाइन यहाँ आ जाएगी एड्रेस टू में, एड्रेस थ्री में तीसरी लाइन आ जाएगी। या फिर अगर आपको लगता है कि तीन अलग अलग जगह पर उसके एड्रेसेस हैं, आउटलेट्स हैं, स्टोर्स हैं, तो जिस तो आप उसके अकॉर्डिंग भी यहाँ पर व्यवस्था कर सकते हैं। परंतु यहाँ पर एड्रेस लाइंस को अलग अलग मेंशन करके, जैसे कि गांव का नाम एक जगह आ गया, पोस्ट ऑफिस एक जगह आ गया, तहसील एक जगह आ गया, इस प्रकार से आप जो है बाइफर्केशन ऑफ एड्रेस कर सकते हैं। सिटी, जिस शहर में आप का ये vendor सिचुएटेड है वहां पर आप सिटी का नाम मेंशन कर सकते हैं। कंट्री इंडिया ही रहेगा, स्टेट हिमाचल प्रदेश, हिमाचल के संदर्भ में, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा, मंडी, बिलासपुर जो आपको लगता है तो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के नाम यहाँ पर आते हैं तो आप उसको मेंशन कर सकते हैं। पिन कोड, कंसर्न एरिया का पिन कोड जहाँ पर vendor की शॉप या एजेंसी सिचुएटेड है। मोबाइल नंबर कंसर्न vendor का अगर नहीं है तो not available पर टिक लगाएंगे। मोबाइल नंबर डालने का बेनिफिट ये होता है कि उस कंसर्न vendor के पास भी जो है मैसेज जो है ट्रांजैक्शंस जो डिफरेंट होती हैं उसके मैसेज जाते रहते हैं, तो ये डालना वैसे आवश्यक नहीं है, परंतु अगर डाल दें तो आपका बेनिफिट ये रहेगा कि मैसेज का ट्रांजैक्शन जो है साथ में चलता रहेगा। फ़ोन नंबर, लैंडलाइन नंबर है या अदर अल्टरनेट नंबर कोई आपके पास है, कॉन्टैक्ट नंबर, तो वो डाल सकते हैं। ईमेल आईडी कंसर्न vendor की है तो डाल सकते हैं। इसके बाद बैंक डिटेल, बैंक डिटेल में क्लिक करके आपको जो है, जैसे अगर पीएनबी बैंक है यानी कि पंजाब नेशनल बैंक, तो आपको पंजाब नेशनल बैंक लिखना है और वैसा लिखने पर आपके सामने नीचे ऑप्शन आएगा पंजाब नेशनल बैंक का, आप इसको क्लिक कर देंगे। वैसे ही अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो स्टेट बैंक, तो ऐसा लिखेंगे तो आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ऑप्शन दिखेगा, उसका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे क्लिक कर देंगे। इस प्रकार से अदर कोई बैंक है जैसे कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है तो सेंट्रल लिखा तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का ऑप्शन आ गया, तो इसको आप क्लिक करेंगे। तो इस प्रकार से कई सारे जो बैंक्स हैं उनको आप एकोमोडेट कर सकते हैं। और जैसे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया लिख रहे हैं, मान लेते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया लिखा, तो उसके बाद ब्रांच का एड्रेस ऑप्शन आया था, परंतु ये आ, नॉर्मली रिक्वायर्ड नहीं होता है because आप आगे अकाउंट नंबर स्पेसिफाई ज़रूर करेंगे तो उससे ही वो क्लियर हो जाता है कि कौन सी कंसर्न ब्रांच में वो अकाउंट नंबर अवेलेबल होगा। अब सेंट्रल बैंक ऑफ़ इंडिया लिखा तो उनका जो अकाउंट का रूल है उसमें क्या होता है कि 10 डिजिट ही जो है वो न्यूमेरिकल वैल्यू के हिसाब से उस अकाउंट नंबर के होते हैं। तो आपका जो अकाउंट नंबर है वो 10 डिजिट का ही होना चाहिए तो आप अकाउंट नंबर यहाँ पर वो मेंशन कर देंगे जो भी अकाउंट नंबर लगता है। और अकाउंट नंबर मेंशन करने के बाद आप ऐड बैंक डिटेल पे क्लिक करेंगे। ऐड बैंक डिटेल पे क्लिक करने के बाद जो है आपका खाता नंबर और अदर डिटेल्स बैंक की एक सिंगल लाइन में जो है वो इसी ऐड बैंक डिटेल के नीचे यहाँ पर देखेंगे कहीं। और उसके बाद जब आपको लगता है कि सब कुछ ओके है तो आप सेव पे क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने हैं तो आप रीसेट पे क्लिक कर सकते हैं, दोबारा से पूरी इन्फॉर्मेशन भरने पड़ेगी। और अगर आपको लगता है कि नहीं, मुझे ये vendor का डिटेल ये वाली ऐड नहीं करनी है, बैंक की डिटेल मुझे ये गलत लग रही है, मुझे कुछ और अकाउंट नंबर या vendor का अगला कोई और नया अकाउंट नंबर है वो ऐड करना था, गलती से ऐड हो गया, तो जो आपकी डिटेल यहाँ पर आई होती है ऐड बैंक डिटेल पर क्लिक करने के बाद, वहीं पर यहाँ जैसे एक क्रॉस का साइन बना होता है रेड कलर में जिसमें डिलीट लिखा होता है, तो आप उस बैंक की डिटेल को डिलीट भी कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर वगैरह भरकर इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ because that is a personal information of the vendor. तो उस पर्पज से हम किसी की प्राइवेसी का भी इसमें निजीकरण नहीं करना चाह रहे हैं। तो इस पर, इस व्यवस्था के तहत ही हम जो है यहाँ पर आपको जस्ट ये बताना, बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे एंट्रीज होती हैं और बाकी जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है उसको आपसे हिडन रखा गया है। परंतु हाँ, जब आप अपने वेंडर्स बनाएँगे तो आप vendor से पूछकर जो है उनकी डिटेल यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं और अकाउंट नंबर भर सकते हैं। और जो आपको इस वर्चुअल ट्रेनिंग के माध्यम से बताया गया उसके अनुसार आप यहाँ पर क्लिक्स करके एंड डिफरेंट ऑप्शंस में जाकर जो है फाइनली सेव बटन पर क्लिक करके जो है vendor को क्रिएट कर सकते हैं। लास्ट में जब सब आप इन्फॉर्मेशन, जैसे मैं बता रहा था आपको कि अगर आप पूरी तरह सेटिस्फाइड हैं कि पूरी इन्फॉर्मेशन सही भरी है, आप सेव पर जैसे ही क्लिक करेंगे वैसे ही vendor क्रिएटेड सक्सेसफुली का मैसेज जो है आपके सामने रेड कलर में टॉप ऑफ द स्क्रीन पर यहाँ पर जो है वो सामने आपको दिख जाएगा। तो इस प्रकार से आप जो है वेंडर्स को क्रिएट कर सकते हैं।